समर्थन जाटों का बीजेपी की तरफ है।
राजनीति के जानकार या पॉलिटिकल पंडित मानते हैं कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में तकरीबन 20 से 22 ऐसी लोकसभा की सीटें हैं जहां पीडीए का समीकरण मजबूत है, जिसकी वकालत बार बार akhilesh yadav कई मंचों से राजनीतिक तौर पर कर चुके हैं। पीडीए मतलब पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यक, इन्हीं वोट बैंक के जरिए आने वाले वक्त में यहां कई दशकों से अलग अलग राजनीतिक दलों ने राज किया है। News24 आपको Mahaul Kya Hai ग्राउंड से दिखा रहा है। ये आपको इस चीज को लेकर दिखा रहा है कि जो जो सीटें 2019 में सपा और बसपा के गठबंधन में जीती, अब चूंकि बसपा ने अकेले लोकसभा चुनाव लड़ने का ऐलान किया है, ऐसे में उन लोकसभा सीटों पर मौजूदा परिस्थिति क्या है और इस पीडीए समीकरण का अपना राजनीतिक वजूद किसके साथ है, उसे किसका फायदा है, एनडीए को फायदा है या इंडिया को इसे मजबूती मिलेगी, ऐसे बहुत सारे सवाल हैं। ग्राउंड पर अभी हम अल्पसंख्यक समुदाय के लोगों के बीच में बैठे हैं, क्योंकि सबसे ज्यादा पश्चिमी उत्तर प्रदेश में इसी वोट बैंक पर लोग अपना आकलन बिठा रहे हैं, क्योंकि कहा जा रहा है कि इनके पास तीन विकल्प हैं। पहला, मायावती अगर अकेले चुनाव लड़ती है तो उनके कैंडिडेट होंगे। दूसरा, ट्रम्प कार्ड एमआईएम के मुखिया असदुद्दीन ओवैसी माने जा रहे हैं, और तीसरा, इंडिया गठबंधन का उम्मीदवार होगा। तो क्या होगा राजनीतिक समीकरण, ये जानने के लिए News24 ग्राउंड पर है। पहला सवाल आप ही से, आपको लग रहा है कि जिस तरीके का माहौल है, अल्पसंख्यक, पिछड़ा और दलित का नारा akhilesh yadav दे रहे हैं, ऐसे में लोग कह रहे हैं कि संभल में जब बीएसपी से भी कोई मुस्लिम उम्मीदवार होगा, ओवैसी साहब की पार्टी से भी कोई मुस्लिम उम्मीदवार होगा, तो जो निर्णायक स्थिति है वो इंडिया को कमजोर करेगा, एनडीए को इससे फायदा मिल जाएगा। आप लोगों को लग रहा है ऐसा?
ये देखिए, जितनी ज़्यादा पार्टी होंगी वोट बैंक तो सबका घटेगा, वोटें अलग अलग बटेंगी, जिसका पक्का वोट है उसी का, उसी को फायदा होगा, बाकी का नुकसान ही होगा।
नहीं, लेकिन पक्का वोट का मतलब क्या है? विचारधारा के तौर पर जिस तरीके की राजनीतिक लड़ाई चल रही है उसमें लोग पूछ रहे हैं कि भाई अलग अलग हिंदू में तो है कि एक तरफ का ध्रुवीकरण करने की कोशिश होगी 2024 के लोकसभा चुनाव में। संभल में पिछली बार जो बीजेपी 2014 में चुनाव जीत गई उसको आपने 19 में हरा दिया एसपी और बीएसपी के गठबंधन से, 6 लाख के आसपास हम वोट देख रहे थे। इस बार पूछ रहे हैं लोग कि अल्पसंख्यक समुदाय का जो वोट है, क्या उनके पास विकल्प अगर बहुत होंगे तो ऐसी सूरत में उनके सामने सबसे बड़ी चुनौती होगी।
देखिए, यूपीए को फायदा हो सकता है अगर गठबंधन इनका सही तरीके से मिलता है। अगर मायावती जी की पार्टी अलग भी होती है तो उनको कोई फायदा नहीं होगा, सिर्फ जमानतें ही जब्त होंगी। अगर कोई भी एक पार्टी या असदुद्दीन ओवैसी है, अलग होकर लड़ते हैं, चाहे वो मुस्लिम क्षेत्र से ही लड़े, कोई फायदा नहीं होने वाला। यूपीए गठबंधन है, या तो उसको फायदा होगा या फिर
एनडीए।
एनडीए को फ़ायदा होगा।
एनडीए आपको क्या लग रहा है चाचा, 2024 में किसकी सरकार? लोग पूछ रहे हैं कि ये समुदाय के पास विकल्प बहुत हैं, उनके पास अपने माइनॉरिटी के नाम पर ओवैसी साहब आपकी गरीबी, जहालत, वो मुद्दे उठाएंगे, मदरसे जिसको लेकर वो वोट मांगेंगे। मायावती जी की पार्टी यहाँ मुस्लिम बहुल है तो मुस्लिम उम्मीदवार देगी। तो विकल्प आपके सामने बहुत सारे हैं। ऐसे में चुनाव आपके सामने को आपको करना है कि 2024 में कैसी सरकार चाहिए।
सरकार सरकार तो इनकी बनती दिखे जिनकी आ रही है। हाँ भाई चारों तरफ को बढ़ जाओगी इनकी रह जाओगी।
नहीं, बनती तो
ये को हमें सरकार ऐसी चाहिए जिसमें भीड़ भट्टी ना।
अरे बाबा ठीक कह रहे हैं बेपड़े आदमी है।
हम्म
बस हम तो दोनों बेपड़े हैं बाबा ने कह दी तो एक ही बात है।
हाँ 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 हाँ।
नहीं, ये पूछ रहे हैं कि अगर विकल्प ज्यादा है तो संभल में फिर क्या होगा?
संभल में क्या होगा?
इधर की जो संभल की सीटें हैं, आपका नगीना का सीटें हैं, यहाँ Amroha की सीटें हैं, ये हाँ तो Amroha, हाँ तो Amroha में क्या होगा?
यो अमरोहे वाली सीट की बात करो, वहाँ तो हमारा कोई मतलब ही नहीं। Amroha में अगर सब मिलकर लड़ जाए
हम्म
तो इन्हें कामयाबी मिल जाएगी।
कामयाबी मिल जाएगी इंडिया को, गठबंधन को। आप लोगों को क्या लग रहा है भैया, क्या होगा 2024 के लोकसभा चुनाव में?
2024 के लोकसभा चुनाव में अगर तीनों पार्टियां मिलती हैं ना, सपा बसपा और
नहीं, बसपा ने तो ऐलान कर दिया मायावती जी ने कि वो अकेले लड़ेंगे,
नहीं, अगर अकेले लड़ेगी तो फिर किसी की मत नहीं जीत सकती, फिर फिर नहीं जीतेगी।
नहीं सकती। और जो इंडिया गठबंधन है वो
इंडिया के अंदर का कुछ हो सकता है।
कुछ हो सकता है। लोगों के पास विकल्प होते हैं ना कि युवा सबसे ज्यादा ओवैसी साहब से प्रभावित होते हैं। जब आएंगे भाषण देने तो सबसे ज्यादा हम लोग देखते हैं, उनको कवर करते हो, आप लोग जैसे लोग निकलते हो वहां पे जाते हो, वो बोलते हैं कि नौजवानों को ठगा जा रहा है इस समुदाय की तरफ से। ऐसे में विकल्प आपके पास बहुत सारे हैं, ऐसे में क्या आधार होगा लोकसभा 2024 में वोट देने का आप लोगों का?
इनसे इनसे पूछिए।
हाँ? अरे बताओ यार, वोट तो देने जाते हो ना?
नहीं मुझे मेरी वोट नहीं बनी हुई।
अभी नहीं बनी है आपकी, बनी है वोट?
जी।
हाँ हाँ, तो क्या होगा 2024 में, किसकी सरकार होगी?
जी बनी है। जी अक- ए, rahul gandhi को चाहते हैं 2024 के लिए।
rahul gandhi को।
जी।
और ओवैसी साहब आपको कहेंगे कि rahul gandhi ने तो बेड़ा गर्क कर दिया मुसलमानों का, कांग्रेस ने।
नहीं नहीं, कोई बदलाव चाहते हैं इस बार।
हम्म
भाजपा नहीं आनी चाहिए इस बार, rahul gandhi की सरकार कांग्रेस आनी चाहिए।
हम्म कांग्रेस आनी चाहिए। आपको क्या लग रहा है भैया?
गठबंधन की आनी चाहिए जी।
गठबंधन की।
जी।
लेकिन विकल्प तो बहुत सारे हैं ना आपके पास, ओवैसी साहब हैं, बहुजन समाजवादी पार्टी है, तीनों से अल्पसंख्यक समुदाय के लोग आएंगे।
नहीं, गठबंधन से बढ़िया कोई है नहीं, अगर जो मुसलमानों के लिए देखा जावे तो।
अच्छा, तो ये मोदी जी जो बार बार कहते हैं कि हमने अल्पसंख्यक युवाओं के लिए बहुत कुछ किया है, आयुष्मान कार्ड बनाया है, हमने अगर प्रधानमंत्री आवास योजना बनाया तो उनको भी योजना का लाभ मिला है, इस आधार पर वो वोट मांगते हैं।
जी। नहीं, उस आधार पे नहीं मिलेगी।
नहीं मिलेगी। <clears throat> और विकल्प में अल्पसंख्यक वोट बटेगा कि नहीं बटेगा?
नहीं बटेगा, थोड़ा बहुत तो बटेगा जी।
थोड़ा बहुत बटेगा।
जी।
अच्छा।